केजीएफ, पुष्पा, salaar जैसी मास मूवीज देखने में बड़ा मजा आता है ना, लेकिन एक चीज मिसिंग होती है इन सब में, रियल लाइफ कनेक्शन। मतलब जो एक्शन वगैरह दिखाया जाता है ना, उसका कोई पॉइंट नहीं है रियलिटी में, सब कुछ फिक्शनल है। इस वजह से इमोशंस उतना हिट नहीं होते हम लोगों के। लेकिन बॉस, कल रात को मैंने देखी captain miller और लिटरली मैं शॉक्ड रह गई फिल्म के सब्जेक्ट को देखकर, क्योंकि इस बार खून खराबा एकदम असली था। Dhanush बॉस, जहाँ पे ये नाम लिखा होता है आप समझ लो थिएटर से बाहर कुछ नया एक्सपीरियंस करके वापस जाओगे घर, नेवर डिसअपॉइंटेड। और इस बार लिटरली captain miller ने मेरे होश उड़ा दिए हैं। मास सिनेमा को रियल लाइफ इंसिडेंट से जोड़कर उसको क्लास बना देना, wow, this is real cinema. कहानी एक डेकॉइट के बारे में है। डेकॉइट माने डाकू लुटेरा, वो जिस पे ऑलमोस्ट सौ साल पहले ब्रिटिश सरकार ने दस हजार का इनाम रखा था। नाइनटीन थर्टी में दस हजार वाला डेकॉइट, भाई ऐसा क्या किया होगा इसने, सोच रहे होगे। ज्यादा कुछ नहीं, एक कमरे में अंग्रेजी ऑफिसर्स को बंद करके बंदूक से मुलाकात करवा दी सबकी। तीन ऑफिसर्स और पचास गोलियां। यमराज के बारे में अब अंग्रेज भी जानते हैं। इतना गुस्सा किस बात का, सिर्फ इसलिए कि नाम वाले एडवर्टाइजमेंट में अंग्रेज मिलर के आगे कैप्टन लिखना भूल गए, या फिर कोई पास्ट एंगल भी है इस खून के पीछे। अब तैयार हो जाओ एक जोर का झटका बहुत जोर से खाने के लिए, क्योंकि मिलर के आगे कैप्टन लगाने वाला कोई और नहीं, खुद ब्रिटिश सरकार ही तो है। अरे यस, अपना हीरो या विलन जो बोलना चाहो वो किसी टाइम पे इसी ब्रिटिश आर्मी का ऑफिसर था यार, वहीं से आया captain miller. थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दूं कहानी, एक सीन ऐसा आएगा फिल्म में जब पेड़ से नारियल की तरह बांधकर अंग्रेजी ऑफिसर्स को बॉम्ब से उड़ा दिया जाएगा। अब आप बताओ, वो अंग्रेज जिनकी आंखों में आंखें डालने से लोग डरते थे, उनको जान से मारने वाला, क्या उसके लिए दस हजार का इनाम थोड़ा कम नहीं रह गया? इतना सब कुछ बड़ी बड़ी बातें सुनने के बाद टिकट बुक करने से पहले जरा ध्यान से सुन लीजिए कि ये फिल्म हर किसी के लिए नहीं है, समझे बाबू। captain miller एक वॉर ड्रामा जैसी है, बस इसको ज्यादा हाई फाई बजट से सजाने की जगह एकदम रॉ, ब्रूटल और वायलेंस के साथ प्रेजेंट किया गया है। फिल्म की कहानी जबरदस्त है और कहानी बताने का तरीका उससे भी ज्यादा मस्त है, लेकिन इन दोनों का दुश्मन है टाइम। हाँ जी, टाइम लगता है कहानी सेट होने में। और दूसरी चीज जो ध्यान रखनी है कि फिल्म भैया मार धाड़ से भरी पड़ी है, ढाई घंटे में समझ लो डेढ़ घंटे सिर्फ दे दनादन एक्शन होगा, लेकिन एक्शन एकदम स्टाइल वाला है बॉस। पीछे मस्त म्यूजिक बज रहा है, फुल ऑफ एनर्जी, इधर स्क्रीन पे मौत का नंगा नाच चल रहा है। इस फिल्म में वो लव शव वाला रोमांस एक्सपेक्ट ना करना जिसपे दो तीन सॉन्ग्स घुसा के फिल्म को लंबा किया जाता है, वो टाइम पास मिलर साहब नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन फिल्म के इमोशंस बहुत ज्यादा सॉलिड हैं, स्पेशली जब ये कास्ट डिस्क्रिमिनेशन और रिलीजन जैसे इश्यूज को हाईलाइट करती है, सीधा दिल पे लगता है। केजीएफ या salaar जैसी मूवीज में नोटिस किया आपने, दोनों लीड कैरेक्टर्स प्रेजेंट में एकदम खतरनाक हैं, लेकिन ऐसे बने कैसे और क्यों नहीं बताया जाता। यही चीज captain miller की ताकत है, एक हिस्ट्री बैक स्टोरी जो आपको कन्विंस कर देगी कि कैसे एक मामूली गांव वाला बंदूक चलाने वाला captain miller बन सकता है। चलो इतना सब कुछ समझ नहीं आ रहा है आपको तो सिर्फ एक नाम के भरोसे फिल्म देखने चले जाओ, Dhanush, असुरन, कर्णन और अब captain miller. वो वेट स्केल होता है ना, उसमें एक तरफ Dhanush को रखो और दूसरी तरफ फिल्म इंडस्ट्री के 99% एक्टर्स को, फिर भी टैलेंट का स्केल इनकी तरफ झुक जाएगा। captain miller सिर्फ देखोगे नहीं, जिंदगी भर याद रखोगे आप। शायद इससे बेस्ट कॉम्प्लीमेंट कोई दूसरा नहीं हो सकता कि एक एक्टर से उसकी फिल्म याद रह जाए। तो भैया मिलर द किलर वाली फिल्म को पांच में से पूरे चार स्टार्स मिलेंगे। पहला कमाल का एक्शन, जबरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ डेडली कॉम्बिनेशन। दूसरा स्टोरी प्लस स्टोरी टेलिंग, ये captain miller को मास से क्लास में बदल देती है। तीसरा परफॉर्मेंसेज अनडाउटेडली सुपर डुपर, हर कैरेक्टर ऐसा लगता है कि उसी एक्टर के लिए बना था। चौथा जो सिनेमेटोग्राफी है, माने 1930 1940 वाले टाइम को रिक्रिएट करना और फिर ऐसे पागलपन वाले सीन्स बनाना, तालियां। नेगेटिव्स में दो शिकायत, पहली ये कि फिल्म जितनी लंबी है नहीं उससे ज़्यादा लंबी फील होती है, रीज़न कुछ सीन्स रिपीट होते हैं तो कहीं स्क्रीन प्ले स्लो है। दूसरी शिकायत जो मैं पर्सनली नहीं करना चाहती, लेकिन थिएटर में सिर्फ अकेली मैं नहीं गई, जो बाकी लोग गए उनमें फिफ्टी परसेंट शायद ऐसी मूवीज़ नहीं समझ पाएंगे। इन शॉर्ट ये फिल्म हर किसी के लिए नहीं है, लेकिन इसको हर किसी के लिए कैसे बनाया जाए उस पर डायरेक्टर सर को सोचना चाहिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.